नमस्कार, मैं आनंद कुमार। आज ये तो नहीं पूछ सकता हूँ कि कैसे हैं आप, खबर आप तक पहुँच गई होगी। मैं बात कर रहा हूँ यूपी यूपी police, जो कि इतिहास की सबसे बड़ी भर्ती थी। सरकार की जिम्मेदारी भी उतनी बड़ी थी इसको पारदर्शी तरीके से संपन्न कराना। और जो चीज़ें निकल के सामने आ रही हैं, अब उसके इस बात को स्पष्ट कह रहा हूं मैं कि सरकार अपने आप में फेल हुई है। और एक तरीके से सरकार ने जो इस भर्ती को भुगतने का प्लान बनाया था कि विज्ञापन बाद में आया, एग्जाम की डेट पहले आने लगी थी, ये उसी का नतीजा रहा है। उनको अंदाज ये था 25 लाख बच्चे बैठेंगे परीक्षा में, 30 लाख 50 लाख बच्चे हुए, लेकिन ये सरकार की जिद कहिए कि पेपर कराना था, कराना था, करा दिया, करा क्या दिया, भुगत दिया। आज जो बच्चों सुबह की शिफ्ट, आज शाम वाली शिफ्ट का पेपर मेरे पास 12 बजे ही आ गया था। बच्चों ने भेजा मुझे, मतलब चूंकि शिक्षक होने के नाते मेरी जिम्मेदारी है कि चीज़ों को ना फैलने दे। मैंने बच्चों को बताया कि नहीं बच्चों ये फर्जी पेपर है, इसके चक्कर में मत पड़ें। सुबह की शिफ्ट आई, मैंने तुरंत उसको मैच किया, नहीं मिला, बड़ा अच्छा फील हुआ। मैंने कहा ये बेटा भ्रामक पेपर है, मत पढ़िए इसके चक्कर में। शाम की शिफ्ट जैसे ही छुट्टी, बच्चों ने भेजा सर आप तो कह रहे थे नहीं है तो देख लीजिए। पेपर मिलाया, मेरे होश उड़ गए, बोलने के लिए मेरे पास शब्द नहीं थे, क्या किया जाए। और अब जो है, जैसे मैंने आपको उम्र में छूट दिलाने के लिए मेरी तरफ से जो भी संभव था मैंने किया था, मैं फिर आपके साथ हूं। जो भी मेरी तरफ से संभव होगा मैं अपनी तरफ से करूंगा, हर हाल में आपके साथ हूं। और मैं इसके लिए मांग करता हूं कि पूरी परीक्षा रद्द होनी चाहिए हर हाल में। हो सकता है वो बच्चे जिनका पेपर एक सौ अच्छा हुआ हो, जिनके 120, 25, 30 क्वेश्चन बन रहे हो, उनको इस बात से असहमत हो जाए मेरी बात से, लेकिन बता दूं भाई मेरे, जब पेपर बारह पाँच पाँच छः छः घंटे पहले ग्रुप पे टहल रहा था तो 140 वालों का भी सिलेक्शन नहीं होगा मेरे दोस्त। आप मेहनत से 130 ला सकते हो, 135 ला सकते हो, आप सिलेक्शन में नहीं आओगे। सरकार को इसे कैंसिल करना चाहिए और जो भी इसके दोषी हों, मैं तो ये कहूंगा उसको फांसी की सजा देनी चाहिए। ये भ्रष्टाचार की सबसे अधिकतम सजा, 1 करोड़ रुपए जुर्माना नहीं, उनका मकान नहीं गिरना चाहिए, उनको फांसी देनी चाहिए और उनके परिवार का बहिष्कार हो जाना चाहिए। आने वाली 2 पीढ़ियों तक किसी जॉब में देखने के लायक नहीं, उनको सारी सरकारी सुविधाएं वंचित कर देनी चाहिए। घर पे ब्लैक लिस्ट का बोर्ड लगा देना चाहिए उनके कि इन्होंने भ्रष्टाचार किया था, paper आउट किया था, इसलिए इनका पूरा परिवार तड़ीपार होगा, वो सिस्टम कर देना चाहिए। सरकार का मजाक बना दिया। अभी बिल आता है, लोग उम्मीद होती है, बड़ी खुशी होती है कि इतना अच्छा बिल आया है, पेपर लीक नहीं होगा। और ये क्या होता है, पेपर आमतौर पर व्हाट्सएप पे चटनी बन जाती है पेपर की।
क्या बताया जाए, इसके लिए ट्विटर कैंपेन चल रहा है। घर बैठने का काम नहीं है मेरे दोस्त, अब नहीं निकलोगे, आपकी लड़ाई है, खुद लड़नी पड़ेगी आपको। शांतिपूर्ण तरीके से हम लोग भारत के रहने वाले हैं, भारत के नागरिक हैं, भारत के संविधान में अपना विश्वास व्यक्त करते हैं, भारत की सरकार में हमारा मतलब विश्वास है, वो लोग हमारी सरकार है। लेकिन जो गलत हुआ है उसका शांतिपूर्ण तरीके से, पुरजोर तरीके से विरोध करिए। आप भी करिए, मैं भी करता हूं, गलत का साथ कभी नहीं दूंगा, ये बात स्पष्ट है। paper आउट हुआ है, इस बात के एविडेंस आप लोग मैच करिए और इसके लिए जाना चाहिए। सब लोग शांतिपूर्ण तरीके से जैसा भी विरोध आप कर सकते हो सोशल मीडिया के माध्यम से, अदर चीजों से, आप उसका विरोध करिए हर हाल में। घर बैठने से कुछ नहीं होगा। जैसे उम्र में छूट नहीं मिली थी, आप लोग निकले थे घर से, इको गार्डन तक गए थे, जरूरत पड़े तो निकलिए मेरे दोस्त। अपने क्षेत्र के नेता, विधायक, सांसद, जिन जो भी हैं प्रतिनिधि, उन्होंने तब पत्र लिखे थे, उन्होंने फिर मजबूत करिए उनको, फिर उनके पास जाइए, उनको बताइए कि सर मेरे साथ गलत हुआ है, उनको फिर पत्र लिखने के लिए मजबूर करिए और फिर पत्र लिखें कि भर्ती रद्द होनी चाहिए। एक शिफ्ट रद्द होने से काम नहीं चलेगा, दो शिफ्ट रद्द होने से काम नहीं चलेगा, पूरा पेपर रद्द होना चाहिए। और यदि आप इसमें में शामिल हैं तो बढ़ चढ़ के हिस्सा लीजिए इसमें, मैं आपके साथ खड़ा हूं, जिस लेवल पे तक मैं जा सकता हूं मैं आपके साथ चलूंगा। आज के लिए इतना ही। मूड तो बहुत गर्म है, लेकिन कहूंगा नहीं कुछ। अपना ध्यान रखें, शांतिपूर्ण तरीके से, अहिंसात्मक रूप में नहीं जाना आपको, यह ध्यान रखना। हम लोग भारत के निवासी हैं, भारत के कानून को मानने वाले लोग हैं, भारत के संविधान में भरोसा करते हैं, भारत के न्याय पे भरोसा है। हम लोगों को जरूरत पड़ेगी कोर्ट चला जाएगा, लेकिन अहिंसात्मक रूप का मैं विरोध मैं विरोध करता हूं सीधा सीधा। कहीं भी अहिंसा से बचें, इन चीजों पे मत करें। सरकारी किसी भी चीज का, कोई भी अहिंसात्मक आंदोलन का मैं सपोर्ट नहीं कर रहा हूं। डिजिटल आंदोलन पे आप भाग लीजिए, बाकी जो तरीके हैं शांतिपूर्ण तरीके से अपने विधायकों से जाइए, अपने सांसदों के पास जाइए, अपनी बात को पहुंचाइए उन तक और शेयर करिए इस चीज को, ठीक है। सब्सक्राइब करिए ना करिए वो बात की बात है, मैं दुख में आपके साथ खड़ा हूं, आपके साथ गलत हुआ मैं आपके साथ खड़ा हूं, ठीक है मेरे दोस्त।